नमस्कार ट्रेंस एंट्रेवल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज की वीडियो में हम बात करेंगे शाजहापुर की साइट से अब पीली भीत वाली लाइन पर मास्क डालने का काम शुरू हो गया है ये पहला वीडियो जो है दो पार्ट्स है इस वीडियो में पहला है पंकज कुमार जी ने जो कि वाराड़ सी बरेली एक्स्प्रस ट्रेवन से लिया गया है और यह पावर के बिन आ गया धका भीडियो में सैट से होते हुए विडियो की दिशा में चल रही है और जैसा पंकज जी ने बताया कि यहां पर अब OHE मास्ट डालने का काम धकाताल के आगे जो कर्व है पीलिभीत वाला उस पर कारी शुरू हो गया है तो शाजहापुर से हमारे सौरा भाई ने आगे का जो दूसरा वीडियो है इसी में सेकेंड पार्ट वो बनाकर आज हमें भेजा है जिसमें आपको हम पीलिभीत लाइन पर जो OHE मास्ट डालने का कारे शुरू आए वो दिखाएंगे कि कहां से कारे शुरू आए ये चलती हुई ट्रेन से वीडियो लिया गया है दूर पर कुछ मास्ट आपको नजर आएंगे लेकिन चुकि स्पीड अधिक है ट्रेन की और डिस्टिंस काफी हो जाता है तो इसमें उतना क्लियर नहीं आया है वीडियो में लेकिन एक छोटा सा व्यू उन्होंने भेजा था और ये जानकारी जिस पर आज फिर ये जो वीडियो यहां से अब आप देखेंगे पार्ट टू ये वीडियो भेजा है सौरभ भाई ने सौरभ भाई वीडियो भेजने के लिए ब जिदर ट्रैक जाएगा उसमें अभी मास्ट नहीं पड़े हैं ये धकाताल से पीछे अभम खड़े हैं और इधर आप देख सकते हैं ये ट्रैक जा रहा है शहवास नगर की दिशा में यहां पर आपको ओएची मास्ट सामने नजर आ रहे होंगे ये बड़ी खबर है कि रे चार-पांच किलोमेटर का सेक्शन रह गया है जिसमें अभी फाउंडेशन बनाई जा रही है तो इधर फाउंडेशन बन चुकी हैं शहवास नगर में स्टिशन पर कंप्लीट हो गई है वहाँ पर भी कल क्रेन और केंपिंग को सब पहुंच गया परसों कल हमने उसका पर यहां से जो ट्रैक जा रहा है पिली भीत की दिशा में ओएची मास्ट आपको नजर आ रहे होंगे तो इसका मतलब साफ है कि अब रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का काम शाजहाँपुर की साइट से भी तेज गती से होगा और अक्टूबर तक आप मान के चलिए जैसा कंप इलेक्ट्रिफिकेशन में ओएची मास्ट यहां पर डाले जा चुके हैं ओएची के मास्ट आप देख सकते हैं दूर तक अब इनको 90 डिग्री पर सेट किया जाएगा तो यह था छोटा सा अपडेट शाजहाँपुर की साइट से रेल इलेक्ट्रिफिकेशन पर